ये ग्यारह फीसदी पर रखा गया है। इसमें कहा गया है कि आर्थिक विकास की रफ्तार में कृषि की भूमिका अहम होगी। आइए एक नजर डालते हैं आर्थिक सर्वेक्षण पर, क्या हैं बड़ी बातें आर्थिक सर्वेक्षण की। देश का पहला डिजिटल आर्थिक सर्वेक्षण है और बजट भी डिजिटल ही होगा। आर्थिक सर्वेक्षण कोविड 19 योद्धाओं को समर्पित रहा। शुरुआत में ही बहुत साफ ये कहा गया कि कोविड 19 के असर को फैलने और मौतों की संख्या को काबू में रखने में कामयाबी जो देश ने हासिल की है उसे प्रमुखता दी गई। एक लाख से ज्यादा मौतों की संख्या को टालने में कामयाबी मिली। भारत ने कोरोना के दूसरे चरण को फैलने से भी रोकने में कामयाबी हासिल की है। अर्थव्यवस्था की मौजूदा स्थिति पे भी आइए एक बार नजर डालते हैं। अर्थव्यवस्था गिरावट के बाद तेजी से वी शेप्ड रिकवरी की ओर बढ़ रही है। सर्वेक्षण में यह भी बताया गया कि इस साल 7.7 प्रतिशत की गिरावट का अनुमान किया गया है, लेकिन इसी के साथ साथ बदलते इस दौर में यह भी कहा गया कि 21 और 22 में जीडीपी में 11 प्रतिशत की वृद्धि का अनुमान है, जो कि कई सारी उम्मीदें लेकर आया है। 2020-21 में खेतीबाड़ी की रफ्तार 3.4 फीसदी रहने की उम्मीद जताई गई। उद्योग जगत में 9.6 फीसदी और सेवा क्षेत्र में 8.8 फीसदी की गिरावट का अनुमान है। वहीं 2020-21 में चालू खाता सरप्लस 2 फीसदी पर, यानी कि आयात निर्यात दोनों में 17 सालों का सबसे ऊंचा स्तर रहा है। ई वे बिल, रेल माल भाड़ा, जीएसटी संग्रह और बिजली की मांग कोरोना काल के पहले से भी ज्यादा है। तो ये कुछ एक तरह से कह सकते हैं आज इकोनॉमिक सर्वे में ये कुछ बातें ऐसी हैं जो भारत की अर्थव्यवस्था यानी कि जो बेहतर अर्थव्यवस्था हो रही है उस तरफ कई सारी उम्मीदों को बढ़ाती है। विनिर्माण क्षेत्र में भी उल्लेखनीय मजबूती आई है। साथ ही साथ वित्त वर्ष 2021 के दौरान भारत निवेश के लिए सबसे पसंदीदा देश रहा है। देश का विदेशी मुद्रा भंडार 18 महीने के आयात के लिए पर्याप्त है और अगले दो सालों में भारत फिर से दुनिया का सबसे तेज रफ्तार अर्थव्यवस्था वाला देश होगा। तो ये चंद बड़ी बातें रही हैं। वक्त एक छोटे से ब्रेक का, लेकिन।